नमस्कार, स्वागत आपका Haryana News 24 पे। मैं हूं Munna Lamba, मेरे सहयोगी हिमांशु लांबा के साथ। हम मौजूद आज हरियाणा राज्य के जिला MahenderGarh और MahenderGarh डेरोली जाट में मौजूद हैं RishiHerbalAurveda। RishiHerbalAurveda आज जान पहचान का मोहताज नहीं है। Sugar और पथरी हजारों रोगियों को ठीक कर चुका है। थोड़े से पैसे में घर घर पूरे वर्ल्ड में दवाई जाती हैं और लोग उसको लेके ठीक हो भी रहे हैं। लेकिन आज हम Sugar और पथरी की बात नहीं करेंगे, पुरानी बातें हो चुकी हैं। आज हम आपके लिए RishiHerbalAurveda आपके लिए एक नई दवाई ईजाद की है, निर्माण किया है, शोध किया है और वो दवाई बहुत ही कारगर है। आप अक्सर liver के लिए दर दर भटकते हैं, आपके liver में फैटी हो जाता है, आपके liver में गंद जम जाती है, पाचन शक्ति कमज़ोर हो जाती है, आप खा नहीं पाते, हजम नहीं होता, कब्ज हो जाती है, तरह तरह की बीमारियां घर कर लेती है। तो liver के लिए आ रामबाण एक ऐसी दवाई तैयार की है RishiHerbalAurveda ने, क्योंकि आपको मैंने दवाई बनाते हुए भी दिखाया है, ये इनका दवाइयों का गोदाम भी दिखाया है आयुर्वेद का। ये नहीं है कोई परचेज करते, खुद बनाते हैं और इसलिए छाती ठोक के कहते हैं कि हाँ, हमारे से यहाँ दवाई लेने के बाद रोगी 99% ठीक हो ही पाते हैं। यानी कि यहाँ रोगी ह-, रोते रोते जरूर आते हैं, लेकिन हंसते हंसते जाते हैं। हम liver की बात करेंगे आज, ना Sugar की ना पथरी की। ऋषि जी, आपका Haryana News 24 पे बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार लांबा साहब, सभी दर्शकों को नमस्कार, राम राम जी।
ऋषि जी, बातचीत कर रहे हैं liver की, तो हम आपके पास आते हैं, बड़ा अच्छा लगता है हमें। पथरी और Sugar, मैं छाती ठोक ठोक के कहता हूँ, चिल्ला चिल्ला के कहता हूँ हमारे चैनल पे कि हजारों रोगी ठीक हो रहे हैं, हो रहे हैं, हो रहे हैं थोड़े से पैसे में। अब liver की जहाँ तक बात आती है तो liver का कितना शत प्रतिशत इलाज आपके पास, क्योंकि liver एक ऐसी चीज़ है, Sugar और पथरी की तरह ही घर घर में ये बीमारी जा चुकी है।
देखिए लांबा साहब, जो हमने ये दवाई बनाई है ये केवल liver नहीं है, लीवर, किडनी और गोल ब्लैडर तीनों को साफ करती है, और केवल 2 दिन में। देखिए हम, अ, कोई भी मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल भी चलो बड़ी चीज़ हो गई, एक बच्चों की साइकिल, साइकिल लेते हैं या फिर हमने भी साइकिल चलाई है, तो जब साइकिल, अ, 15-20 दिन या महीना 2 महीना हो जाता है तो उसमें एक गोली ग्रीस करवाते थे, गोली नहीं डलती थी और ग्रीस भी नहीं डलती थी, कटोरी भी एक नहीं डलती थी, तो वो फिर चलाने में आसानी होती थी। अ, इसी तरह जो मोटरसाइकिल है, गाड़ियां हैं, उनकी सर्विस हम हर 2 महीने में 3 महीने में करवाते हैं। लेकिन क्या हमने कभी अपने पेट की सर्विस की है? हम हर रोज़ कितना खाते हैं और कहाँ कहाँ तक हमारे पेट में जमा हुआ है, लेकिन हमें, और जब बीमार हो जाते हैं तब ये पता लगता है कि ओहो इसका तो liver ख़राब है, इसकी किडनी ख़राब है।
इसके लिए हमने काफ़ी लोग, क्योंकि मरीज आते हैं उनके साथ अच्छे लोग भी आते हैं जो स्वस्थ हैं, वो बोलते हैं कि जी हमें भी कोई ऐसा सिस्टम दें ताकि इस तरह की दिक्कत ना हो। उसको देखते हुए हमने L K G liver kidney gall bladder साफ करने का केवल दो दिन में साफ करना।
कई रोगी डायलिसिस पे चले जाते हैं, हर महीने ढाई ढाई हज़ार तीन तीन हज़ार रुपये हर हफ्ते करवाते हैं।
अगर उससे पहले, अगर रोगी बनने से पहले मान लो हम स्वस्थ बैठे हैं, अगर हम आ, दो महीने में या तीन महीने में एक बार कर लें तो उसमें हमें कोई बीमारी नहीं होगी, किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं है।
साइड इफेक्ट क्या है सबसे पहले ये
एक सौ एक परसेंट दवाई काम करती है। ये नहीं कि जैसे Sugar की दवाई थी हमारी सत्तर परसेंट काम करती थी, पथरी की दवाई है चौदह एम एम तक की गारंटी लेते उसे ऊपर वाले की गारंटी नहीं थी, तो ये एक सौ एक परसेंट
तो ये दवाई जो बना के तैयार करते हो तो पहले शोध किस पे करते हो, अपने आप पे?
अपने आप पे, अपने आप पे। और मैंने अपने जो RishiHerbalAurveda चैनल है उस पर मैंने डाला है मेरे साथ क्या हुआ वो वीडियो भी डाली है। हालांकि मैंने खुद कहा है देखो इस तरह की वीडियो नहीं बनानी चाहिए, लेकिन हमने लेटरिंग की भी वीडियो बनाई है कि क्या आया लेटरिंग में।
तो, तो टॉयलेट के रास्ते ही
हाँ, सब लेटरिंग के माध्यम से आएंगे। आ, दवाई क्या है कि इस तरह के ये चार पुड़िया होती हैं, सभी पे लिखा है कैसे कैसे प्रयोग करनी है, और केवल ये चार पुड़िया सुबह शाम सुबह शाम लेनी है। हाँ, आ, कई बार मरीज, क्योंकि हम दो महीने से दे रहे हैं, आ, तो सुबह स्टार्ट कर देते हैं। ये दवाई हमेशा शाम को स्टार्ट होगी, शाम को छः बजे। मान लो आपको कल दवाई लेनी है तो आज दोपहर से ही आपको भोजन नहीं करना, ये इसकी शर्त रहेगी दवाई की। आज दोपहर से आपको भोजन नहीं करना, आप फ्रूट और सलाद खाइए, शाम को भी फ्रूट और सलाद खाइए।
लिक्विड में
लिक्विड में जूस ले सकते हैं, कोई भी जूस ले सकते हैं।
कोई भी जूस,
केवल आपको भोजन नहीं करना और कोई भी तेलीय ऑयल या घी की कोई भी आइटम नहीं लेना। घी में मान के चलो नमकीन है कोई, या कोई फ्राई आइटम है, या फिर आप दही है, छाछ है, दूध है, ये आइटम आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। आ, ये लेने से क्या होगा कि आपकी जो पित्त की थैली हम साफ़ कर रहे हैं, आ, जब आप ऑयल लेंगे तो पित्त की थैली खुलेगी, और हम दो दिन के लिए उसको खोलना नहीं चाह रहे कि जब हम दवाई दें तब उस टाइम खुले, और इतना प्रेशर से खुले उसके अंदर जो भी कचरा है वो बाहर आ जाए। तो आप पहले दिन दोपहर में खाना नहीं खाना, शाम को भी नहीं खाना, सुबह भी नहीं खाना और दोपहर में भी नहीं खाना। अगले दिन सुबह शाम को छः बजे एक पाउच, ये एक पाउच दो गिलास या एक गिलास पानी में आपको पूरा घोल करके और पी जाना है। हल्का खा रहा है, ऊपर से आपको पानी और पी लेना है। आधे घंटे बाद में ये आपको लूज मोशन स्टार्ट हो जाएंगे, दस्त स्टार्ट हो जाएंगे। जो आपने फ्रूट वगैरह कुछ खाया है, दो या तीन दस्त में वो आएंगे। उसके बाद में आपको प्यास लगेगी, जैसे जैसे प्यास लगेगी ऊपर से आप पानी पियेंगे, नीचे से पीला लेटरिन आएगा। उसमें पित्त जो आपका बढ़ा हुआ है पूरे छः बजे से और दस बजे तक जो पाँच छः भी हो सकते हैं, क्योंकि मेरे अट्ठारह लूज मोशन हुए थे और किसी प्रकार की कोई वीकनेस की वो नहीं है कि आपको वीकनेस हो, कमजोरी हो, ऐसा कुछ नहीं होता। आ, शाम को फिर रात को ही आठ बजे दूसरी पुड़िया फिर दो गिलास पानी में लेनी है, लेकर के आपको आ, पानी पीते रहना है। उसके बाद में आपको आ, रात को दस बजे लगभग आठ बजे जब आप दवाई लेंगे तो साढ़े आठ बजे आपको लूज मोशन स्टार्ट होगा और नौ पैंतालीस तक आपका लूज मोशन बंद हो जाएगा। उसके बाद में आपको ये कंफर्म हो जाए कि हाँ और लेटरिन नहीं आएगा। एक सौ पिचहत्तर ग्राम आपको जूस लेना है, संतरे का जूस हो, मौसमी का जूस हो या फिर पपाया का जूस हो, आ, कोई भी एक जूस। और ये ध्यान रखें कोई भी पैकेट फूड ना हो, मतलब पैकिंग वाला जूस ना हो, एक हाँ फ्रेश घर पे बनाए निकाल करके।
अपना फ्रेश बनाए घर।
एक सौ पिचहत्तर ग्राम जूस लेना है नाप तोल के, और एक सौ पिचहत्तर ग्राम ये लेना है। और अगर नापने का नहीं है तो ये खाली कर लें दूसरी बोतल में, बड़ी बोतल में, और इतना ही जूस लेकर के उसको अच्छी तरह से हिला करके, मतलब दोनों का एक जी हो जाए तो उसको पी जाना है पूरे को। पीने के बाद में आपको राइट साइड में सोना है, सोलह हाथ की तरफ आपको सो जाना है। सोलह हाथ की तरफ सोने का मतलब ये है कि आपकी जो पित्त की थैली है वो खुलेगी, खुलते ही उस पर जो ये ऑयल जाएगा, इसमें ऑलिव ऑयल है, गरमुंडे का ऑयल है, एक दो ऑयल और हैं, तो उस पर क्या है, पित्त की थैली स्प्रे करेगी। पित्त की थैली एक स्प्रे का आइटम करती है, वो पित्त निकालेगी। उस दौरान आपकी पित्त की थैली में कोई पथरी है या फिर आपका कोई धग्गा जमा हुआ है या आपका कोई कैल्शियम का कोई कण है या फिर आपको Cholesterol बढ़ा हुआ है, वो वहाँ से निकल जाएगा। उसके बाद में किडनी और लीवर दोनों में कुछ भी जमा हुआ है वो वहाँ से निकलना स्टार्ट होगा। सुबह जब आप उठेंगे तो आराम से छः बजे आप उठें, रात को आपके साथ कोई किसी प्रकार की घटना नहीं होगी। लेडीज़ में ये हो सकता है कि शाम को छः बजे हम जब ये पुड़िया लें तो उल्टी उबेक की समस्या हो सकती है, जेंट्स में कभी नहीं होती, लेडीज़ में हो सकती है, तो उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। हो सकता है आपको आठ बजे वाले डोज में उल्टी उबेक ना हो। फिर सुबह छः बजे एक पुड़िया फिर दो गिलास पानी में लेनी है आपको। साढ़े छः बजे के लगभग सुबह लूज मोशन स्टार्ट होंगे। पहले लूज मोशन में ही आपको हरी और काली गांठें आनी स्टार्ट हो जाएंगी, और इतनी आएंगी कि आप सोच भी नहीं सकेंगे कि हमारे पेट में ये, ये भी जमा हुआ है। कभी आपने देखा हो लामा साहब, जब ये बकरा वगैरह काटने वाले हैं, उनका जब वो पेटी वगैरह वो देखते हैं, उनमें कितना अड़ंगा जमा रहता है, तो इस तरह का इतना अड़ंगा निकलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। मैं खुद कह रहा हूँ कि क्योंकि हम तो दवाई बनाते हैं, हमारे तो लूज मोशन वैसे ही रहते हैं, क्योंकि दवाई है वो सांस के माध्यम से वैसे कभी चूर्ण ले लिया। मैं खुद सोच रहा हूँ मेरे पेट में भी इतना अड़ंगा और दो किलो वजन घटा, क्योंकि दो किलो जो कचरा जमा हुआ था वो निकल गया।
एक ही दिन में दो किलो वजन घट गया।
क्या बात है।
फिर आपको आठ बजे सुबह एक सौ पिचहत्तर, केवल पिचहत्तर ग्राम जूस लेना है और पिचहत्तर ग्राम ये लेना है और लेकर के राइट साइड में सो जाना है। उस दौरान पित्त की थैली में थोड़ा बहुत मान लो रह भी गया एक आध परसेंट, तो वो और निकल जाएगा। फिर लास्ट डोज दस बजे सुबह एक पाउच और लेना है एक गिलास पानी में, और ऊपर से आप पानी पीते रहिए। लगभग ग्यारह या बारह बजे तक आपको जो भी कचरा है वो सारा साफ हो जाएगा। अब बात आती है, कुछ लोग बोलते हैं जी इसके बाद में हमें कुछ दिक्कत हुई, तो वो दिक्कत इसलिए होती है कि आपका पेट साफ हो चुका, आपने हैवी भोजन तुरंत कर लिया, तो वहाँ आपको दिक्कत होगी। आपको क्या करना, फ्रूट और सलाद या जूस दोपहर में और लीजिए, अगले दिन दोपहर में, और शाम को एक रोटी खाइए और फ्रूट सलाद लीजिए। सुबह से फिर आप रूटीन में जो खाना चाहें वो खा सकते हैं, क्योंकि हमने जो साफ़ किया है उसको एकदम हम मान ले को, कोई हाँ कोई छोटी सी वो बात है, कोई हम मोटरसाइकिल का इंजन बंधवाते हैं, मिस्त्री बोलता है इसको पाँच छः दिन तक रमाना है, तो अपने जो साफ़ हुआ उसको रमाओ, एक दो दिन उसको रमाओ कि धीरे धीरे वो काम करना स्टार्ट करें।
जूस के भर दे
आ, बाकी आप चाहें तो जो लोग ठीक हुए हैं उनसे भी हम बात कर सकते हैं।
ऋषि जी उनसे मैं अभी बात करूंगा, अभी उन्होंने फ़ोन मिला लीजिए।
जी।
ऋषि जी एक बात जानना चाहूँगा, बहुत अच्छी बात होती है, ये प्रक्रिया क्या साल में छः महीने में करनी चाहिए आदमी, या फिर एक बार कर ली फिर आगे जरूरत?
नहीं नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ, आपका मान लो लास्ट लूज मोशन हो रहा है, उसमें हरी गांठें काली गांठें आनी बंद हो गई, तो आपको लगभग दो या तीन महीने करने की ज़रूरत नहीं है। अगर लास्ट तक आ रही हैं तो आपको पंद्रह दिन बाद में फिर करना चाहिए, क्योंकि आपके फिर पेट में ज़्यादा दिक्कत है। पंद्रह दिन में दोबारा रिपीट कर लेना चाहिए। हाँ, और दूसरा बीपी हाई मरीज को नहीं होना चाहिए, वो जिन मरीजों को बीपी हाई है वो ना लें। प्रेग्नेंट लेडी है वो भी ना लें, और बच्चा हो चुका तो तीन महीने बाद में आप ले सकते हैं, तीन महीने पहले ना लें, क्योंकि उसमें प्रेशर की दिक्कत है, वो काफ़ी दिक्कत होती है। आ, तो इस तरह की जो ये दो तीन व्यक्ति हैं,
और जिसने ऑपरेशन करवा रखा हो।
नहीं उसकी कोई दिक्कत नहीं, चाहे पित्त की थैली निकल गई हो उनकी कोई दिक्कत नहीं है, उसका लीवर और किडनी वगैरह साफ़ हो जाएंगे, बड़ी आंत छोटी आंत है वो साफ़ हो जाएंगी। और लगभग लगभग जो समस्या है वो पेट से ही सारी समस्या होती है।
ऋषि जी ये दिमाग में आया कहाँ से? आप Sugar और पथरी हजारों रोगी ठीक हो चुके हैं, यहाँ पे आते हैं जंगल में और ऑनलाइन भी आप भेजते हैं कोरियर से, तो ये दवाई कितनी है महंगी, कितने
लामा साहब पंद्रह सौ रुपये हमने वो रेट रखा है।
विद कोरियर?
हाँ नहीं, कोरियर दो सौ रुपये एक्स्ट्रा।
सत्रह सौ रुपये, यानी कोई ज़्यादा नहीं है ये तो। ऋषि जी ये आपने क्या सोचा, दो दवाइयाँ आपकी पूरे वर्ल्ड में जा रही हैं, तो ये आपने सही पंच किया है और हर घर में ये जो लीवर-किडनी जो है ना ये बीमार है।
बिल्कुल है। और देखिए पथरी की अब क्या है कि पित्त की थैली की पहले हम गारंटी नहीं लेते थे, अब भी नहीं लेते हैं, लेकिन क्या है पित्त की थैली की अब हम सौ परसेंट कह सकते हैं आपकी निकलेगी।
क्योंकि 2 दिन में ये निकाल देगी, ये नहीं निकाली है तो हमारी पथरी वाली है वो 100% निकाल देगी।
एक हमारे साथ कॉलर, कॉलर बने हुए हैं। अशोक जी नमस्कार।
भाई साहब, भाई साहब क्या हाल है?
बहुत बढ़िया जी। अशोक जी, सभी सुन रहे हैं आपको, पूरा हिंदुस्तान।
जी।
तो आपने लीवर-किडनी की यहाँ से दवाई ली थी, तो कुछ बता पाएंगे क्या समस्या थी, कैसे आपकी ठीक हो पाई?
समस्या नहीं थी जी, पर लेकिन जो है ये दवाई ली ऋषिपाल जी के कहने पे और, अ, आप सोच नहीं सकते वैसा रिजल्ट मिला मेरे को।
हम्म, हम्म। क्या बात है जी, बहुत अच्छी बात है जी। तो liver में जैसे गांठें हरी हरी ऋषिपाल जी बता रहे हैं।
हाँ, बिल्कुल आई थी, जैसा ऋषिपाल जी ने बताया उससे ज्यादा ही गांठें आई थी जी।
अच्छा, ये अब कि-, कितने दिन पहले की बातें हैं ये?
ये कोई पाँच छह रोज पहले की बात है जी।
अच्छा, अब कितना रे-, उसके बाद से और जब क-, कितना रिलीफ महसूस कर रहे थे दवाई लेने के बाद, अब कितना रिलीफ है आप महसूस करते हो?
अब तो जी बहुत हल्का हल्का फील हो रहा है।
ओके, तो उसमें
ऐसा लग रहा है जैसे बिल्कुल नया सा काम हो गया हो, बिल्कुल एनर्जी, एनर्जी, एनर्जी आ गई है।
क्या बात है जी। <laughs> तो ये मतलब बहुत अच्छी के के
बहुत अच्छी है जी, और मेरे ख्याल से सभी को लेनी चाहिए।
जी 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 अशोक जी, चलो अशोक जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपसे बातचीत की, आपने दवाई ली इसलिए हमने पूछा आपसे। तो कुछ कष्ट, कष्ट, कष्ट भी हुआ आपको थोड़ा बहुत दवाई लेने से?
ना कुछ नहीं, थोड़ा हाँ जो है ना लेते थे तब एक बार हल्का सा जी सा थोड़ा जरूर खराब होता था, लेकिन वो दस पंद्रह मिनट के लिए होता था।
Okay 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 okay. Loose motion, लूज
है ना, बाकी हाँ, लूज मोशन हुए, कोई वो दिक्कत वाली बात नहीं, कोई किसी तरीके की, बस वो थोड़ा वो लेते थे जब एक बार दस पंद्रह मिनट के लिए थोड़ा हाँ होता था कुछ।
Okay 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 okay. तो यानी कि दोबारा से आपने तो ग्रीस वगैरह करवा के लीवर-किडनी सब आ रही है, आप आपकी चकाचक हो।
हाँ, लग रहा है जी बिल्कुल तरोताजा मुझे लग रहा है, अंदर से फील हो रहा है।
Okay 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 okay, thank you. तो अब बाकी घर वालों को भी, पिताजी माताजी बुजुर्ग उनको भी?
हाँ बिल्कुल, अगला है अब की बार जो है नेक्स्ट सभी को दिलवाने के इरादा है जी।
जी जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद अशोक जी, आपका बातचीत की, आपका कीमती समय लिया आपने। Thank, Thank you साहब।
Okay sir.
तो हमारे साथ ये अशोक जी बने होते खास बातचीत में, इन्होंने खुद ने दवाई यूज की है, अब कहते हैं बहुत ही हल्का हल्का क्या अच्छा रिलीफ से महसूस कर रहे हैं। तो ये आपने क्यों ये दवाई लेके आए, कितना शोध किया, कितनी देर बाद किया?
एक लांबा साहब जो ये बता रहे थे कि थोड़ा सा, अ, अजीब सा फील होता है, अ, क्योंकि नमक की मात्रा है, और जब हम नमक लेते हैं, ज़्यादा मात्रा में लेते हैं, अ, दवाई के साथ में अगर नमक लेते हैं तो एक बार ऐसा फील होता है, मतलब बीपी हाई, मैंने पहले बोला कि बीपी हाई जिनको है उनको नहीं लेना, उनका थोड़ा बीपी हाई होता है पाँच सात मिनट के लिए, फिर वो तुरंत ठीक हो जाता है। तो वही मैंने लेडीज़ के लिए बोला कि लेडीज़ को उल्टी उबेक, क्योंकि वो कंट्रोल नहीं कर पाती, उनको उल्टी आ जाती है, मतलब पित्त उनका पहले से बढ़ा हुआ है तो वो उल्टी कर देती हैं। हो सकता है आठ बजे वाली में नहीं करें, तो लेडीज़ में थोड़ी ही दिक्कत है क्योंकि दो महीने से हम दे रहे हैं तो लेडीज़ में दिक्कत आती है जी।
तो ये प्रक्रिया चलेगी दो दिन तीन दिन?
आ, स-, पहले दिन से खाना बंद है, आ, दूसरे दिन ख़त्म है।
दो दिन घर रहना पड़ेगा।
हाँ, दो दिन घर तो एक लास्ट वाले दिन रहना है, बाकी अगर आज खाना हम कम करेंगे तो अगले दिन शाम को लेना है, दिन में आप कोई भी काम कर सकते हैं। उससे अगले दिन जो दिन में लूज मोशन होंगे उस दिन दिक्कत आएगी थोड़ी।
तो ये RishiHerbalAurveda हरियाणा राज्य जिला MahenderGarh में हम बने होते खास बातचीत में। लीवर किडनी इनके लिए आयुर्वेदिक रामबाण इलाज है, आप माने या ना माने सौ प्रतिशत सच है, क्योंकि लूज मोशन लगेंगे, खाना छोड़ना पड़ेगा, फ्रूट और जूस ले सकते हैं आप। सिर्फ दो दिन की बात है। अगर आपको परेशानी है, फैटी लीवर, कचरा जम चुका है, किडनी लीवर, बहुत अच्छी तरीके से आप सफाई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ ना कोई आपसे ढाई हज़ार की फीस ली जा रही है, ना आपको दवाइयाँ के नाम पे पचास हज़ार रुपये लिए जा रहे हैं, ना उल्टे सीधे बिल बना के आपको पाँच पाँच दो चार पाँच लाख रुपए लूटे जा रहे हैं। क्योंकि समय रहते अगर आप ये चीज़ें ले लेते हैं, ना डायलिसिस पे जाना पड़ेगा, ना लीवर ख़राब होगा।
नहीं लंबा साहब, इसमें क्या है कि ये ज़रूरी नहीं है कि आप बीमार हो तभी लें, स्वस्थ आदमी पंद्रह साल से ऊपर का कोई भी ले सकता है और कभी भी ले सकता है। ये स्वस्थ आदमी के लिए है जो बिल्कुल स्वस्थ है। आ, मतलब मैं ये सोच रहा हूँ मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ, लेकिन कब क्या हो जाए, कब बोला कि लीवर में फैटी लीवर हो गया, लूज मोशन बंद हो गए या फिर कब्ज होगी, मतलब आपको कहीं ना कहीं दिक्कत हो रही है। तो हम ये कह रहे हैं कि आपकी मोटरसाइकिल गाड़ी का इंजन ख़राब हो उससे पहले ही आप सर्विस करवा लें।
क्या बात है जी, बहुत अच्छी बात।
कहने का मतलब ये है कि उससे पहले ही हम सर्विस करवा लें ताकि हमें ये लगे कि छः महीने आप कोई दिक्कत होने वाली नहीं है।
तो ऋषिपाल जी, मैं भी मैं भी लेके देखता, काफ़ी मोटा हूँ, कचरा अंदर मिलेगा,
बिल्कुल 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 ले सकते हैं जी।
तो हम भी ट्राई करते हैं इस दवाई की और फिर आपके सामने ज़रूर रूबरू होंगे कि हमें काफ़ी मोटे हैं तो शायद ही कचरा काफ़ी अंदर मिलेगा। तो ऋषिपाल जी से हम भी यह दवाई लेके यूज करते हैं और ऋषिपाल जी जो दवाई देते हैं वो डंके की चोट पर छाती ठोक के कहते हैं और ये दवाई खुद बनाते हैं। इनका गोदाम दिखा दिया मैंने, टूटा फूटा टीन टप्पर का काफ़ी लंबा चौड़ा, वहाँ पे आयुर्वेद के बोरे भरे पड़े हैं दवाइयों के, सारे दिन बड़े बड़े कढ़ाए चलते हैं, मशीनें लगी हुई हैं, खुद काटते हैं, छाटते हैं, धोते हैं और उनको पैक करते हैं। तो RishiHerbalAurveda की ये खासियत है, पूरे भारत में और भी कोई शाखा नहीं है। ये डेरोली जाट के अंदर मौजूद है, जिला MahenderGarh, हरियाणा राज्य। नोट कर लीजिए। वास्तव में आप अपने शरीर को सुख और शांति और अच्छा तंदुरुस्त रखना चाहते हैं और परिवार का पैसा बचाना चाहते हैं और बेड पे जाना नहीं चाहते हो, तो आज से ही आप यहाँ लीवर, फैटी लीवर वगैरह, कचरा, किडनी, उनकी दवाई आप ले सकते हैं। तो बैठिए नहीं, फ़ोन घुमा दीजिए, क्योंकि RishiHerbalAurveda ही सच्चाई है और हम वहीं जाते हैं जहाँ कुछ सच्चाई होती है। पिछले तीन से चार साल से मैं RishiHerbalAurveda के साथ जुड़ा हूँ, मुझे बड़ा अच्छा लगता है, लोगों की दुआएं मिलती हैं, हमारी खबरें पूरे हिंदुस्तान में, पूरे वर्ल्ड में जाते हैं, लोग देखते हैं, दवाई लेते हैं थोड़े से पैसे में और ठीक होते हैं और हमें दुआएं देते हैं। तो सभी इन बातों के साथ मैं Munna Lamba, मेरे सहयोगी हिमांशु लांबा के साथ Haryana News 24। नमस्कार, जय हिंद।